अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ड्राई फ्रूट्स के बहुत ही मज़ेदार लड्डू, जिसे खा के आपकी इम्यूनिटी जो है एकदम से बूस्ट हो जाएगी और आप बहुत ही सेहतमंद और एक्टिव फील करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। इससे पहले आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। यहाँ पर ले लिए हैं मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स। मैंने लिए हैं यहाँ पर काजू। काजू में बहुत ही ज़्यादा गुड फैट होता है और ये हमारे बॉडी से बैड फैट को बाहर निकालता है और गुड फैट को अंदर लाता है। फिर मैंने लिए यहाँ पर एक कटोरी जो है बादाम। यहाँ पर मैंने एक ही मेजरमेंट के लिए एक ही कटोरी रखी है, सबसे वही मेजरमेंट से लिया है मैंने। और एक कटोरी में मैंने उसी नाप से अखरोट ले लिए हैं। फिर मैंने यहाँ पर ले लिया है गोंद। गोंद जो है ये कीकर बबूल का गोंद होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये जो गोंद है। अगर आपके कहीं पे पेन है, जॉइंट पेन है, तो आप इसका सेवन ज़रूर करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा इससे आपको। अब देखिए मैंने यहाँ पर जो है सीड्स ले लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे सीड्स लिए हैं, इसमें सूरजमुखी के बीज हैं। तो देखिए ये सूरजमुखी का बीज है और यहाँ पर मैंने कद्दू के बीज भी ले रखे हैं। ये ग्रीन वाले जो हैं ये कद्दू के बीज हैं और इसमें वाले बीज भी हैं जिन्हें हम चारों मगज़ भी कहते हैं। इसको आप दुकान से चारों मगज़ कह के मांगेंगे तो आपको चारों बीज मिक्स करके दे देंगे, लेकिन कद्दू के और सूरजमुखी के बीज आपको अलग से ख़रीदने पड़ेंगे। अब मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स दिखा दिए हैं। जो वाइट कटोरी में पाउडर दिख रहा है ये है नारियल का पाउडर। आप चाहें तो नारियल को कद्दूकस करके ले सकते हैं या फिर ऐसे ही पाउडर बना के डाल सकते हैं मिक्सर ग्राइंडर में। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर खजूर ले ली है। खजूर की मैंने सारी गुठलियाँ निकाल दी हैं, बहुत सॉफ्ट वाली खजूर ली है मैंने यहाँ पर। अब मैंने जो है यहाँ पर ढाई सौ ग्राम खजूर ले ली है। खजूर मैंने इसी हिसाब से ली है जितनी मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, या आप खजूर के हिसाब से जो है ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। फिर मैंने देखिए यहाँ पर एक पैन में कर लिया है घी गरम। इसमें मैं सारे ड्राई फ्रूट्स एक एक करके ऐड कर दूँगी। तो मैं इसमें डाल रही हूँ अखरोट, काजू और बादाम। इन तीनों चीज़ों को डाल के मैं अच्छे से इसमें रोस्ट कर लूँगी। हमें इसको रोस्ट करते टाइम इसका कलर चेंज नहीं करना, बस हल्का सा क्रंच आने तक इसको रोस्ट करना है ताकि इसका जो टेस्ट है लड्डू में अच्छा है और लड्डू थोड़े से क्रंची हो जाए। तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा रोस्ट कर रहे हैं घी में। ज़्यादा घी नहीं डालना, बस एक चम्मच घी में इसको डाल के रोस्ट कर लेना है। अब देखिए अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, अब मैं इसको निकाल लूँगी। अब मैं जो है एक बाउल में इसको निकाल रही हूँ। आगे भी हम जो चीज़ें रोस्ट करेंगे वो एक ही बाउल में इसको निकाल लेंगे। अब देखिए मैंने सारी ये ड्राई फ्रूट्स निकाल ली हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सारे सीड्स। इसको भी मैं अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। इनको भी हमें इनका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा रोस्ट कर लेना है ताकि इनमें भी हल्का सा क्रंच आ जाए और थोड़े से ये क्रंची हो जाए। बस दो से तीन मिनट इसको रोस्ट कर लेना है। अब देखिए अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, इसको मैं, इसको भी मैं निकाल लूँगी, लेकिन हमें इसको उसी बाउल में नहीं निकालना, इसको हम अलग कटोरी में निकाल के रखेंगे। अब मैंने उसी पैन में डाल दी है किशमिश। देखिए ये भी अच्छे से रोस्ट हो गई है, मैं आपको डालते हुए नहीं दिखा सकी। तो देखिए अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तकरीबन मैंने तीस से चालीस किशमिश ली थी। इसको मैं सेम बाउल में जिसमें मैंने काजू बादाम निकाले हैं उसमें ही निकाल के रखूँगी।
अब देखिए मैंने सेम पैन से जो है इसकी घी की क्वांटिटी बढ़ा दी है और इसमें मैं ऐड कर दूँगी गोंद। गोंद को जो है हमें दो बैचेस में करके हम इसको फ्राई करेंगे, क्योंकि एक बैच में अगर इसको हमने कर लिया तो ये नहीं हो पाएगा और बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी इसको फ्राई करने में, तो इसलिए मैं इसको दो बैच में फ्राई कर रही हूँ। अब आप देख सकते हैं इसकी जो ये क्वांटिटी है ये हल्की हल्की बड़ी होने लगी है और आप इस बात का ध्यान रखें इसमें ज़्यादा घी इसलिए डालते हैं ताकि इसमें जो है कनी ना रह जाए, गोंद को फ्राई होते हुए पूरा अच्छे से ये फ्राई हो। अब आप देख सकते हैं ये जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। इसको भी हमें उसी बाउल में निकालना है जिसमें हमने सारे ड्राई फ्रूट्स कर रखे हैं, सीड्स वाले में नहीं निकालना। ये देखिए मैं इसमें ही निकाल लूँगी इसको। अब मैंने इसमें सारा गोंद जो है निकाल लिया है। अब मैं दो जो दूसरे बैच का गोंद है वो भी फ्राई कर लूँगी अच्छे से इसमें ही। और घी की क्वांटिटी अगर आपको कम लगे तो आप बीच में भी ऐड कर सकते हैं। अब देखिए जितने ही मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स फ्राई करे थे सारे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और इनको जो है मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है थोड़ा सा ठंडा करके। इसलिए मैंने सारे ड्राई फ्रूट जो हैं जो पीसने वाले थे एक ही बाउल में सेट कर रखे थे। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है, थोड़ा सा दरदरा पीसा है इसको, क्योंकि हम हलवाई स्टाइल बना रहे हैं तो थोड़ा सा दरदरा पाउडर अच्छा लगता है पिसा हुआ। और ड्राई फ्रूट्स के जो मोटे मोटे चंक्स हैं ये अगर मुंह में आते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको मोटा पीसा है। अब मैंने एक पैन में घी डाल दिया है, इसमें सारी खजूर डाल दूंगी। खजूर डाल के इनको अच्छे से मेल्ट कर लेना है। इसको अच्छे से चम्मच चला के मैं इसको सेट कर दूंगी ताकि ये जो है आंच से हल्की हल्की मेल्ट होने लगे। ये देखिए अभी ये बिल्कुल भी मेल्ट नहीं हुई है। अभी हम थोड़ी देर तक इसको रखेंगे तो ये अच्छे से आपस में मेल्ट हो जाएगी, आपस में जुड़ने लगेगी। खजूर को जो है आप सिर्फ लो फ्लेम पे ही करें क्योंकि इससे जो है इसका टेस्ट भी चेंज नहीं होने। अगर आप इसको हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये जल जाएगी, इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएगा और थोड़ी सी इसमें कड़वाहट आ जाएगी। तो इसलिए आप जो है इसको ऐसे ही लो फ्लेम पे इसको फ्राई करें और अच्छे से मेल्ट कर लें। तो देखिए यहाँ पर ये मेल्ट होने लगी है, आपस में जुड़ने लगी है। तो देखिए अब ये है ना अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसके जो मोटे मोटे पार्ट्स हैं वो भी अच्छे से इसमें घुल चुके हैं। अब मैं इसको जो है निकाल लूँगी। यहाँ पर जो है मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है, लेकिन मैं इसी फ्राई पैन पे इसको रखे रहूँगी क्योंकि ये जब तक गर्म रहेगी। गर्म खजूर जो है लड्डू में आसानी से मिक्स हो जाएगी। अब मैंने एक कुंडा ले लिया है, उसमें मैं सारे पिसे हुए ड्राई फ्रूट्स ऐड कर रही हूँ। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी सारे सीड्स। एक कुंडे में हमें सारा ये बड़े बर्तन में ही करना है क्योंकि मिक्स उसमें ही होगा अच्छे से। फिर मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ नारियल जो मैंने पीस के रखा हुआ था, आप चाहें तो इसको कद्दूकस कर सकते हैं। अब इन सारे पाउडर्स को मिला के अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये जो है ड्राई फ्रूट सीड्स और पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर आपको कोई ड्राई फ्रूट्स या ये ज़्यादा मोटा दिखे तो आप इसको हाथ से बारीक भी कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा ही मोटा लग रहा है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से जो है मिक्स कर लिया है, बहुत अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी जो मैंने खजूरें मेल्ट करके रखी हुई थी, उसको हमें गरम-गरम ही ऐड करना है, इसलिए मैंने इसको फ्राई पैन पे ही रखा छोड़ दिया था क्योंकि अगर हम गरम ऐड नहीं करेंगे तो ठंडी अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगी, इसलिए मैंने इसको गरम ही ऐड कर रही हूँ। तो ये बहुत ज़्यादा गर्म है, आप चाहें तो इसको चम्मच से भी कर सकते हैं।
तो सारा पाउडर जो है ड्राई फ्रूट्स का, इसे हमें खजूर के ऊपर मिला देना है ताकि ये अच्छे से इस पर चिपक जाए और खजूर जो है ठंडी होकर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर देखिए अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो मैं इसको हल्के हल्के से मिला रही हूँ हाथों से। एकदम से इसमें हाथ अगर हम कस के मिलाने लगेंगे तो हमारे हाथ जल जाएंगे, इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा सा करके मिला रही हूँ इसको। जब आपको लगे ये हल्की सी ठंडी होने लगी है, ज़्यादा गर्म नहीं रही, तो आप इसको फिर सही से दोनों हाथों से जो है अच्छे से मिला लें इसको, या फिर आप चम्मच की मदद लेके भी इसको मिला सकते हैं अगर आप इसमें कंफर्टेबल हैं तो। अब देखिए ये थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है, इसलिए मैं इसको ऐसे मिला रही हूँ क्योंकि अब ये ज़्यादा गर्म नहीं लग रही है हाथों में। अब देख सकते हैं आप ये बहुत अच्छे से हल्के हल्के मिक्स हो जाती है। मिक्स करना इसको बहुत आसान है, बस आपको ये ध्यान रखना है खजूर ज़्यादा गर्म ना हो। अब आप देख सकते हैं ये जो है बहुत अच्छे से जो है मिक्स हो चुके हैं, पूरा बैटर इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। आप देख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स के जो मोटे मोटे चंक्स हैं। अब मैं जो है थोड़ा सा इसका पीस लेके देखिए मैं आपको लड्डू बना के दिखाती हूँ। बहुत आसानी से इसके लड्डू जो है बन के तैयार हो जाते हैं। ऐसे ही आपको गोल गोल करते रहना है और लड्डू आपको तैयार मिलेंगे। लेकिन ये इतने आसान लड्डू इतने फ़ायदेमंद हो सकते हैं, कोई नहीं सोच सकता। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद लड्डू है ये। और इसमें आप देख सकते हैं जो ड्राई फ्रूट्स के मोटे मोटे चंक्स लग रहे हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं ये दिखते हुए। और ये खाने में भी इतने मज़े के लगते हैं जब ये मुंह में आते हैं तो। इन लड्डुओं को जो है आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं बिना फ्रिज के भी। और अगर आप इसको बिना फ्रिज के ही रखेंगे तो सर्दियाँ चल रही हैं इस टाइम, तो ये ख़राब भी नहीं होने के। आप खुद सोचिए कितने फ़ायदेमंद लड्डू हैं। इसमें हमने कोई अलग से मीठा नहीं ऐड करा, कोई चाशनी बना के नहीं डाली। खजूर हमने इसमें ऐड करी है मीठा करने के लिए, और खजूर तो खुद ही बहुत फ़ायदेमंद है। और हमने इसमें इतने अच्छे ड्राई फ्रूट्स ऐड करे हैं जो कि बहुत फ़ायदेमंद ड्राई फ्रूट्स हैं। तो आपको ये लड्डुओं की रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट में बताएं आपको ये रेसिपी कैसे लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching.